हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपका पढ़ेंगे Laboratory Requirements या फिर आपके लेबोरेटरी इक्विपमेंट्स। जो भी आपका Histopathology lab में आपका जो जो आपके इक्विपमेंट्स यूज़ होते हैं वो सारे हम इसमें पढ़ेंगे। मोस्टली आज पढ़ेंगे हम आपका ग्लास वेयर्स और आपके प्लास्टिक वेयर्स। ग्लास वेयर्स में आपको ये जो मैंने माइक्रोबायोलॉजी lab में आपको बताए थे कि आपके माइक्रोबायोलॉजी में जो जो आपके यूज़ होते हैं, जैसे आपका बीकर हो गया और आपका कॉनिकल फ्लास्क हो गया, सीज़र हो गई, आपका फोर्सेप्स हो गई, ये सारी चीज़ें जो आप माइक्रोबायोलॉजी की lab में यूज़ करते हैं। स्लाइड्स हो गई, आपकी कवर स्लिप हो गई, जितनी भी मैंने आपको वहाँ पे बताए हैं, ग्लास वेयर्स बताए हैं, वो सारे आपका यहाँ पे भी यूज़ होते हैं। यहाँ पे कुछ आपके नए इक्विपमेंट्स यूज़ होते हैं जो आपकी स्पेशली Histopathology के लिए यूज़ होते हैं, उनका हम यहाँ पे आपका डिस्कस करेंगे आज कि आपके कौन-कौन से ऐसे इक्विपमेंट्स हैं, प्लास्टिक वेयर्स हैं जिनका हम आपका Histopathology के अंदर यूज़ करते हैं। तो देख लीजिए आपका स्टार्ट करते हैं, आपका स्टार्टिंग स्टार्ट है आपका बीकर से। देखिए बीकर आपको पता है बीकर आप क्यों यूज़ करते हो। देखिए बीकर का यूज़ क्यों करते हैं हम, मिक्सिंग द सॉल्यूशंस, आपके सॉल्यूशन बनाने के लिए, कोई आपका मिक्सचर है उसको हम बना रहे हैं, किसी चीज़ को डाइल्यूट करना है उसको हम डाइल्यूट कर सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट आपके, जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आप डिहाइड्रेट करते हैं टिश्यू को, तो टिश्यू को जब डिहाइड्रेट करते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट आपके अल्कोहल के सॉल्यूशन बनाते हैं, फिर आपके एसीटोन का सॉल्यूशन बनाते हैं, फिर डाइऑक्सिन का सॉल्यूशन बनाते हैं हम। तो वो जो आपके सॉल्यूशन बनाएंगे हम भी उसमें आपका बीकर, बीकर का यूज़ करेंगे, अल्कोहल को डाइल्यूट करेंगे, टेन परसेंट अल्कोहल आपका fifty percent alcohol, seventy percent alcohol, different different आपके जो डाइल्यूशन बताए थे वो आप बीकर की मदद से क्या कर सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट डाइल्यूशन बना सकते हो। इस पर आपका क्या होता है, आपका ये आपका इसमें मेजर मेजर्स दे रखे हैं, आपका two hundred one two hundred M L का आपका ये two two hundred fifty M L का आपका क्या है, ये आपका बीकर है जो, इसमें आप क्या कर सकते हो, रेशियो लेकर आपका क्या बना सकते हो, अल्कोहल का सॉल्यूशन बना सकते हो, टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट जितना आप बनाना चाहते हो। उसके बाद आया आपका कोनिकल फ्लास्क। कोनिकल फ्लास्क किसके लिए यूज़ होता है, देखिए आप जैसे फिल्ट्रेशन कर रहे हो तो आप फिल्टर पेपर लोगे उसके और आपका ऊपर से क्या लगाओगे, कीप लगाओगे, तो जो आपका क्या होता है कीप होती है उस वो यहाँ पे फिट हो जाती है आपके कोनिकल फ्लास्क के टॉप, जो आपका सिलिंड्रिकल नेक है इसकी यहाँ पे फिट हो जाती है, और उससे आपका होकर आपका क्या हो जाता है, जो आ, आपका फिल्टर फिल्टर होता है वो आपका क्या हो जाएगा, जो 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 भी आप फिल्टर कर रहे हो सॉल्यूशन वो आपका फिल्टर होकर क्या आ जाएगा, कोनिकल फ्लास्क में आ जाएगा, और जो आपका फिल्ट्रेट हो जाएगा वो ऊपर बच जाएगा। तो आपका कोनिकल फ्लास्क का यूज़ हम क्या कर, क्यों करते हैं, एक तो आपका फिल्ट्रेशन के लिए करते हैं, दूसरा आपका क्या करते हैं, मिक्सचर करने के लिए, मिक्सिंग करने के लिए, हीट करने के लिए। अगर आप कोई सॉल्यूशन हीट कर रहे हो तो हीट करने के लिए आपका इसका यूज़ करते हैं आपका कोनिकल फ्लास्क का, क्योंकि आपका इसको जो नेक होती है वो सिलेंड्रिकल होती है, तो अगर कोई चीज़ क्या होती है एक्सप्लोड होती है, फिर अंदर से रिएक्शन, उसमें कोई रिएक्शन होती है, तो ऊपर से वो एकदम से बाहर नहीं आएगा, क्योंकि जो नेक है वो बहुत पतली है, जो ऊपर से उसका ये है टॉप टॉप पार्ट है वो क्या है आपका सिलेंड्रिकल है और बहुत ही पतला है। तो आपका ये कोनिकल फ्लास्क का यूज़ था। अब देखिए नया आपका एक आता है कॉपलिन जार। ठीक है, कॉपलिन जार आपका नया आपका Histopathology के अंदर यूज़ होता है। देखिए क्यों यूज़ होता है ये आपका, ये चीज़ यहाँ पे समझ जाइएगा।
देखिए Coplin jar is is a wide mouthed glass jar usually with vertical grooved interior walls used for the storage or staining of slide containing blood smear as tissue section. देखिए इसका यूज़ हम क्यों कर रहे हैं, स्टोरेज और स्टेनिंग स्लाइड्स, ठीक है। अगर आप स्टेनिंग स्लाइड की स्टेनिंग, स्टेनिंग जो स्टेनिंग, स्टेनिंग स्लाइड्स होती हैं जिनका हम स्टेन कर चुके होते हैं, और ब्लड स्मीयर की मोस्टली आपके जो ब्लड स्मीयर को हम स्टेन करते हैं उसके लिए उसको हम क्या करते हैं, उन स्लाइड्स को हम क्या करते हैं यहाँ पे स्टोर, स्टोर करते हैं आपके कॉपलिन जार के अंदर। तो ये मोस्टली आपका स्टोरेज के लिए यूज़ होता है। इसके अंदर जो होती है आपकी स्लाइड क्या होती है, सेफ होती है। एक्चुअली क्या होता है, ये प्लास्टिक का होता है, कहीं ग्लास का भी होता है, ग्लास, ग्लास का भी होता है आपका, और आपका प्लास्टिक का भी होता है। तो इसके अंदर जो होती है आपकी जो स्लाइड होती है उस पर किसी टाइप का क्या नहीं पड़ता है, अफेक्ट नहीं पड़ता है, और आपका जो टिश्यू होता है वो बिल्कुल सेफ रहता है। इसलिए हम कॉपलिन जार का यूज़ करते हैं। तो कॉपलिन जार का याद रखिएगा कि आप, आपको पूछा जा सके कॉपलिन जार का यूज़ हम क्यों करते हैं। तो ये था आपका कोपलिन जार। अब ठीक है, अब देखिए आपका कैसेट एम्बेडिंग कैसेट, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि आपके जब हम एम्बेडिंग करते हैं तो हम उसके उसमें क्या करते हैं, कैसेट का यूज़ करते हैं। इसके अंदर हम क्या करते हैं, जो आपको ब्लॉक दिखाई दे रहा है, देखिए यहाँ पे ये आपका ब्लॉक, ठीक है, ये वाला, ये आपका ब्लॉक, यहाँ पे हम क्या करते हैं, अपने टिश्यू को डालते हैं और टिश्यू के बाहर से हम क्या करते हैं, आपका माउंट करते हैं किसको, आपका पैराफिन वैक्स को। तो पैराफिन वैक्स का हम जब उसमें माउंट करते हैं और उसके बाद इसको बंद कर देते हैं। इसके साइड पे आपका एक आपका ये वाला स्ट्र-, ये स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा होगा आपको, ये वाला स्ट्रक्चर, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या करते हैं, आपका नंबर, जो भी नंबर होता है, कैसेट का नंबर, पेशेंट का नंबर, टिश्यू नंबर, जो भी होगा, जो भी आपके पास क्या होगा, आपके पास जो नंबर होगा for the identification of patients, ठीक है, पेशेंट्स टिश्यू, तो उसके लिए आप क्या करते हो, आपका वहाँ पे उसका नंबर डालोगे, जिससे आपको क्या हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि इसके आपने हमने किसका टिश्यू यहाँ पे ऐड, इसमें ऐड किया है। तो आपका ये कैसेट का, ये कैसेट का आप इस ये कैसेट का यूज़ क्यों, क्यों कहाँ करते हो, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। एम्बेडिंग में आपका यूज़ होता है, टिश्यू को जो हम एम्बेड करते हैं तो उसमें इसमें आपका टिश्यू को डाला जाता है और उसके बाद एम्बेडिंग होती है। तो ये एक्चुअली आउटर सपोर्ट के लिए यूज़ होता है, ताकि आपका जो टिश्यू हो उसको थोड़ा आउटर सपोर्ट मिले, और साथ में उसके बाहर से हम पैराफिन वैक्स लगा देते हैं, जिससे आपके टिश्यू की जो सेल्स होती है उनको आउटर सपोर्ट मिल जाता है। देख लीजिए आपका इसमें लिखा है cassette is use for the processing of specimen, जो प्रोसेसिंग होती है यानी कि एम्बेडिंग होती है उसी में आपका यूज़ होता है। It helps the specimen to be submerged in solution. देखिए आप जब सॉल्यूशन में मर्ज करोगे, ठीक है, उसमें भी आपका यूज़ होता है, सबमर्ज कर सकते हैं। देखिए सबमर्ज क्यों, इसमें आपको देख रहे हैं पोर दिखाई दे रहे होंगे जिनसे आपका सॉल्यूशन इसके अंदर आ सकता है, और जैसे आप इसको ऊपर करोगे वैसे आपका सॉल्यूशन जो होगा इन पोर से क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा। तो इससे क्या बेनिफिट होगा आपको, जैसे आपका छन्नी होती है आपकी, सेम आपका छन्नी को अगर डुबा दें तो उसमें क्या हो जाएगा, अंदर की तरफ आप, आपका जो भी सॉल्यूशन होगा नीचे की तरफ ऊपर आ जाता है, और उसके बाद जैसे आप छन्नी को ऊपर करोगे उसके बाद सारा सॉल्यूशन आपका क्या हो जाएगा, नीचे रिस्क के चला जाता है। उसी टाइप से आपका इसका यूज़ कर सकते हो आप। These cassette have small holes like structure.
Which enables the solution to get into the specimen during process and drainage of solution. ठीक है, आप सॉल्यूशन को क्या कर सकते हो, इसके अंदर एंटर भी करवा सकते हो और आपका बाहर भी निकल सकते, बाहर भी निकल, निकल जाएगा आपका खुद ब खुद। क्यों निकल जाएगा? क्योंकि इसमें क्या आपके पोर्स हैं, जो मैंने आपको बताया अभी कि आपका ये पोर्स जो क्या करेंगे, आपका सॉल्यूशन की एंट्री और आपका ड्रेनेज को क्या करेंगे, पॉसिबल करेंगे। तो ये आपके कैसेट आपका एम्बेडिंग में यूज़ होती है, याद रखिएगा एम्बेडिंग में यूज़ होती है। और आपका सॉल्यूशन में अगर हम सबमर्ज कर रहे हैं, डुबा रहे हैं उसको, तभी आपका यूज़ होता है। उसके बाद देख लीजिए cabinet embedding ring. Cabinet embedding ring क्या होती है, आपका जो ये कैसेट है, ठीक है, ये जो आपका ये कैसेट है, इसी के इसका जो बेस होता है इसको क्या करते हैं, एम्बेड करते हैं। तो इसमें आप इसको क्या करते थे, किसी आपका एक रिंग होती है उसके ऊपर फिक्स कर देते हैं, तो वहाँ पे आपका ये कैबिनेट रिंग या फिर एम्बेडिंग रिंग आपका यूज़ होता है। देख लीजिए आपका स्ट्रक्चर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आपका एम्बेडिंग रिंग का स्ट्रक्चर है। Embedding, uh, embedding cassettes hold the tissue for the processing. Base of the cassette has one end with slope on which identification number is viewed and is used as block holder. ठीक है, आपका ब्लॉक होल्डर की तरह यूज़ होता है और कभी कभी हम इस पर आपका आइडेंटिफिकेशन नंबर भी डाल देते हैं। वैसे हम आइडेंटिफिकेशन नंबर का कैसेट पे भी डाल देते हैं, लेकिन आपका इस पे भी डाल दिया जाता है। इसके बाद देख लीजिए आपका कटिंग बोर्ड। कटिंग बोर्ड क्या होता है, जब हम ग्रॉसिंग करते हैं, जब हम अपने अपने जो आपका टिश्यू था, मैंने बताया था टिश्यू के जो क्या होते हैं मोस्ट इन्फेक्टेड एरियाज होते हैं, उनको हम क्या करते थे, काट कर अलग कर देते हैं। तो कटिंग बोर्ड पे आपका कटिंग बोर्ड के ऊपर हम टिश्यू को काटेंगे तो आपका कटिंग बोर्ड आपका, आपका यहाँ पे यूज़ होता है। Cutting board is also known as grossing board. In this board we do grossing, cutting of proper tissue pieces 3 to, uh, 4 millimeters. It is wide flat surface in rectangular, rectangular shape made up of plastic. Plastic का बना हुआ होगा आपका कटिंग बोर्ड। ये आपका यूज होता है जब हम टिश्यू की क्या करते हैं, ग्रॉसिंग करते हैं या कटिंग करते हैं। उसके बाद देख लीजिए कवर स्लिप। कवर स्लिप का यूज क्यों करते हैं, for the, uh, protection of tissue. जो आपका टिश्यू है, आपका ग्रॉस टिश्यू है, उसकी जो आपका जिस स्टेन्ड टिश्यू है आपका, उसको क्या करता है, वो प्रोटेक्ट करता है आपके आउटर एनवायरनमेंट, आउटर एनवायरनमेंट से। देख लीजिए the thin piece of glass placed on the specimen on glass slide that, uh, that is, uh, to be, uh, to be remained. तो आपका क्या होता है, यहाँ पे स्लाइड के ऊपर से वो चिपका दिया जाता है ताकि आपका क्या हो जाए, आपका जो टिश्यू है उस पर क्या ना पड़े, बाहर के, बाहर से जो इन्वायरमेंटल इफेक्ट है वो ना पड़े। और आपका फिक्स्ड भी रहता है, स्लाइड पे फिक्स भी रह, फिक्स भी रहता है आपका टिश्यू क्या, तो वहाँ से खिसकता भी नहीं है। उसके बाद देख लीजिए ड्रॉपिंग बॉटल्स। ड्रॉपिंग बॉटल्स मैंने आपको ऑलरेडी दिखा रखी है आपके लेबोरेटरी के अंदर।
वहाँ पे आपने ड्रॉपिंग बोतल ड्रॉपिंग बॉटल्स का हम कहाँ पे यूज़ करते हैं, जैसे देखिए जैसे आपने क्या करना है, आपका स्टेन करना है, ठीक है, तो आपका स्टेन के लिए तो खैर आपकी वैसे बोटल्स होती है, उसमें आपका खुद उस हम ड्रॉपिंग का ड्रॉपर का यूज़ करते हैं, लेकिन ड्रॉपिंग वाटर का ड्रॉपिंग बोतल का हम यूज़ करते हैं जैसे आपने वाटर कहीं पे डालना है या फिर आपका कोई सॉल्यूशन है जिसको हम क्या करते हैं डालते हैं, तो वो सॉल्यूशन सप्लाई करने के लिए या फिर आपका कुछ भी आपका ड्रॉप वाइज ड्रॉप डालना है आपने, तो उसके लिए हम ड्रॉपिंग बोतल का यूज़ करते हैं। Small pitcher shaped bottle with a curved और trapped neck use to supply solution liquid in a small quantity. छोटी अगर आपने क्या करना, बूंद बूंद करके आपने क्या करना है, आपने किसी भी टिश्यू पे डालना है या फिर किसी भी स्लाइड पे आपने वाटर ड्रॉप डालनी है, तो उसके लिए आपका ड्रॉपिंग बॉटल्स यूज़ होती हैं। अब देख लीजिए ड्रॉपर, ड्रॉपर का यूज़ भी आपका सेम इसी टाइप से होता है। अगर आपने क्या करना है कि कोई केमिकल सब्सटेंसेस कुछ आपने ड्रॉप्स कहीं पे आपने ड्रॉप करनी है तो उसके लिए आपका ड्रॉपर का यूज़ करते हैं। इसमें आपका क्या हो जाएंगे, आपका सक होता है और उसके बाद प्रेशर पे काम करते हैं आपका ये प्रेशर, प्रेशर का आपका इसमें यूज़ होता है। इसके ऊपर से एक रबर का बल्ब लगा होता है। रबर बल्ब क्या होता है, अंदर से होलो होता है, जिसको हम दबाते हैं तो आपकी जो, आपकी जो इसके अंदर की एयर होती है वो बाहर, आपका जो ये वाला पोर्शन है, आगे का पोर्शन, ये वाला पोर्शन है, इससे एयर बाहर की तरफ आ जाती है। और उसके बाद जैसे हम इसको सॉल्यूशन में डुबाते हैं, सॉल्यूशन इसके अंदर चला जाता है, इसके अंदर चला जाएगा, इसके अंदर। और उसके बाद जहाँ पे हमने इसको ड्रॉप करना है वहाँ पे फिर से हम क्या करते हैं, इस वाले एरिया को क्या करते हैं, पुश करते हैं और यहाँ से आपका सॉल्यूशन क्या आ जाएगा, बाहर आ जाता है। तो इस टाइप से आपका ये प्रेशर के, प्रेशर की आपके प्रिंसिपल पे वर्क करते हैं। अब देख लीजिए फोर्सेप्स, फोर्सेप्स का यूज़ हम क्या करते हैं, देखिए आपको टिश्यू को क्या करना पड़ता है, जब हम सेक्शन कटिंग करते हैं या फिर आपका कटिंग करते हैं टिश्यू की, तो उस टाइम पे आपके पकड़ने में आपका यूज़ होता है, क्योंकि आप हाथ से नहीं पकड़ सकते, हाथ से आपका क्या हाथ कट सकता है, तो फोर्सेप्स का यूज़ किया जाता है। या फिर आपने टिश्यू को क्या करना है, कहीं से मूव करवाना है, एक जगह से दूसरी जगह रखना है, तो आप फोर्सेप्स का ही यूज़ करते हैं। उसके बाद देख लीजिए मेजरिंग सिलेंडर, मेजरिंग सिलेंडर का यूज़ आपका आप कर रहे हो, जैसे आपने टेन परसेंट अल्कोहल लेना है या फिर तो आप अगर, अगर आप टेन एम एल ले रहे हो या फिर ट्वेंटी एम एल आपको चाहिए तो मेजरिंग सिलेंडर का यूज़ करते हैं। एसीटोन ले रहे हो, डाइऑक्सिन ले रहे हो या फिर आप जाइलिन ले रहे हो, कुछ भी ले रहे हो आप, तो आपने एक फिक्स अमाउंट लेना पड़ता है। तो फिक्स अमाउंट के लिए आप क्या करोगे, आपका मेजरिंग सिलेंडर का यूज़ करोगे, ताकि आपको पता चल जाए कि किसका हमने कितना वॉल्यूम लेना है, आपने कितना अमाउंट लेना है किसी भी केमिकल सब्सटेंस का। उसके बाद देखिए आपका मोल्ड्स, देखिए आपका मोल्ड्स में क्या होते हैं, मोल्ड्स क्या होते हैं आपके, ये होते हैं आपके, ये आपके सांचे टाइप के होते हैं। इसमें हम क्या करते हैं आपका पैराफिन वैक्स को क्या मोल्टन पैराफिन वैक्स को डाल देते हैं, जिससे वो क्या हो जाता है, हार्ड हो जाता है। तो इसका हम यूज़ कब करते हैं, जैसे आपने एम्बेडिंग करनी है, ठीक है, तो एम्बेडिंग में क्या करते हैं, टिश्यू के बाहर से क्या कर देते हैं आपका आ, ये लगा देते हैं, पैराफिन वैक्स लगा देते हैं। तो आप क्या करते हैं, टिश्यू को और आपका मोल्टन, मोल्टन वैक्स को क्या कर देते हैं यहाँ पे एक साथ डाल देते हैं, जिससे क्या होता है टिश्यू पूरी तरह से कवर हो जाता है आपका पैराफिन वैक्स से। पहले हम इसको क्या करेंगे, गर्म करेंगे वैक्स को, तो वैक्स क्या हो जाएगा, मोल्टन, मोल्ट हो जाएगा या फिर मेल्ट हो जाएगा। तो मेल्ट हो जाने के बाद हम क्या करते हैं, मेल्ट, मेल्टेड आपका जो पैराफिन वैक्स होगा उसके अंदर क्या डाल, क्या डाल देंगे, आपका टिश्यू डाल देंगे। और जब वो क्या, उसको क्या कर, जब हम उसका टेम्परेचर रूम टेम्परेचर पर ला देंगे उसको, तो रूम टेम्परेचर पर डाउन हो जाएगा टेम्परेचर, तो वहाँ पे वो क्या हो जाता है, सॉलिड हो जाता है। और उसको सॉलिड को हम क्या करते थे, उसके बाद एम्बेडिंग कैसेट में डाल देते हैं। तो यहाँ पे आपका इसको जो इसका यूज़ होता है वो किसके लिए हो रहा है आपका, जो आपका मोल्टन, मोल्टेड वैक्स है आपका, उसको हार्ड बनाने के लिए या फिर आपका एक शेप देने के लिए आपका इसका यूज़ होता है मोल्ड्स का। माइक्रोस्कोपिक स्लाइड ट्रे, अब ये आपका स्टील की बनी हुई होती है आपका, और इसमें क्या होता है आपका स्लाइड को फिक्स किया जाता है ताकि आपकी स्लाइड क्या ना हो, रन ना करे इधर उधर। देखिए फ्लैट सरफेस पे रखेंगे अगर स्लाइड को तो स्लाइड क्या होगी, अगर हम सरफेस को टेढ़ा करेंगे तो आपकी स्लाइड क्या हो जाती है, इधर उधर खिसकेगी। तो इसमें क्या होता है, आपके सांचे बने हुए होते हैं, ठीक है, तो आपके रैक्स टाइप के बने होते हैं, फिक्स्ड रैक्स होते हैं और स्लाइड के हिसाब से बने हुए होते हैं। तो वो क्या करती है, बहुत सारी आप इस, इस ट्रे पे बहुत सारी स्लाइड्स रख सकते हो और सेपरेट सेपरेट रहेंगी, एक दूसरे के साथ क्या नहीं होंगी, आपका मिलेंगी, मिलेंगी नहीं। इसको मैं आपको लास्ट में आपका एक पिक दिखा दूंगा, जो आपका ये आपका ये है इमेज है आपकी इसकी। उसके बाद देख लीजिए आपका माइक्रोस्कोप, माइक्रोस्कोपिक स्लाइड बॉक्स। इसमें भी आपका क्या करते हैं, माइक्रोस्कोपिक स्लाइड को रख देते हैं, ठीक है। और इसमें आपका बाहर से देखा भी जा सकता है, ठीक है। इसमें जो हम बाहर से ही क्या कर सकते हैं, माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आपका रिएजेंट बोतल। रिएजेंट बोतल में जैसे मैंने बताया अल्कोहल, एसीटोन, जाइलिन, जो भी आप इस, जो भी आपके रिएजेंट है आपका Histopathology के अंदर यूज़ होते हैं, उनको आप इस, इन, इस टाइप की रिएजेंट बोतल में क्या रखते हो। सीजर्स कैंचियाँ आपका फॉर द ग्रॉसिंग, ठीक है, यूज फॉर द ग्रॉसिंग, आपका कटिंग, जो भी आप टिश्यू के साथ क्या करते हो, ग्रॉसिंग करते हो, वो सारा आप उसमें आपका सीजर यूज़ होती है। अब देख लीजिए tissue container specimen. It deals with the collection and transport of patient, uh, patient sample, including tissue, urine and, uh, sputum. Tissue comes in fix, uh, fixature called formalin. तो जैसे आप फॉर्मेलिन में क्या करते हो, टिश्यू को फिक्स करके कहीं से लाते हो, तो आपके इस टाइप के आपके जो कंटेनर होते हैं उनमें लाया जाता है। ये तो बहुत बेसिक सी बात है कि आपके कंटेनर होंगे। इसके बाद देख लीजिए माइक्रोस्कोपिक स्लाइड स्टोरेज कैबिनेट। इसमें आपके क्या होता है, जो आपकी स्लाइड बन चुकी होती है, कंप्लीटली बनाए, बना, बनाई जाती है, उनको हम इसमें क्या कर देते हैं, आपका स्टोर कर देते हैं। Storage, slide storage cabinet, a range of stack, stackable, stackable मतलब आपकी जो स्टैक्स होते हैं जी, ठीक है, गट्ठे टाइप के, ठीक है, stackable steel cabinets for storing microscopic slides, processing cassettes and blocks from primary storage to high density archi-, arch, To high density archiving, जिसमें क्या किया जाता है आपका स्टोरेज किया जाता है आपके स्लाइड्स का, और उसके बाद आपका इनको सेव कर दिया जाता है ताकि आगे आपके रेफरेंस के लिए आपकी बहुत सारी स्लाइड्स यहाँ पे रख दी जाती है। जैसे आपके कैंसरस टिश्यूज़ होते हैं, कैंसरस टिश्यूज़ का हम जो आपकी जो स्लाइड्स होती हैं उनको हम क्या कर देते हैं आपका आर्काइव कर देते हैं यहाँ पे। अब देखिए आपके ग्रॉसिंग ब्लेड्स, इनसे आपका ये आपको ग्रॉसिंग ब्लेड और आपके जो नाइफ होल्डर होते हैं ये सारे इनका यूज़ होता है आपका for the cutting and grossing of tissues. इसमें भी आपका कुछ खास नहीं है, ठीक है, इसको आप समझ लीजिएगा। ये आपको देखने को मिलेंगे आपकी Histopathology lab के अंदर, ठीक है। छोटी छोटी ब्लेड्स होती हैं और काफ़ी शार्प होती हैं। अब देखिए आपका slides, it is used to prepare smear, it is made up of borosilicate glasses. देखिए बोरोसिलिकेट ग्लासेस की आपकी ये बनी हुई होती है। आपको मैंने ग्लासेस के बारे में बताया था एक बार कि आपके आपके क्या होते हैं, दो तीन दो टाइप के आपके क्या होते हैं ग्लासेस होते हैं, ठीक है। एक आपका बोरोसिलिकेट होता है और एक आपका दूसरा होता है, आ, मेरे को नाम याद नहीं आ रहा अभी, बट आप जो आप, आप आपको मैंने बता रखा है आ, नाम आप, आप, आप मुझे बता देना, ठीक है, आ, मुझे याद नहीं आ रहा अभी। नाउ स्टेनिंग स्लाइड रैक, इनमें आपका क्या होता है, स्टेनिंग स्लाइड रैक्स में क्या होता है आपका, इसमें आपकी बहुत सारे स्लाइड्स को रखा जाता है। इसको भी आप डिप करते हो और आपका स्टेन, स्टेन के अंदर डिप करते हैं इसको, जिससे आपकी बहुत सारी स्लाइड्स एक ही बार में क्या हो जाती है, स्टेन हो जाती है। और आपका उसके बाद इसमें जो आपकी मैंने बताया था स्टेनिंग के बाद आप क्या करते हो, डिहाइड्रेशन करते हो, वो सारा प्रोसेस के बाद किया जाता है। तो इसका इसमें क्या होता है, आपके बहुत सारे आपके स्लाइड्स को क्या कहते हैं, स्लाइड्स रह, ये स्लाइड रैक है आपका, इसमें आपकी स्लाइड्स को क्या करते हैं, फिट किया जाता है बहुत सारे स्लाइड्स को, और एक ही बार में उनको क्या कर जाता है, स्टेन कर दिया जाता है। तो इसमें बहुत सारे स्लाइड्स को आप क्या कर सकते हो, जितने आपके रैक्स होंगे उतने स्लाइड्स को आप क्या कर सकते हो, एक बार में स्टेन कर सकते हो। उसके बाद देख लीजिए आपके कुछ आपके जो मैंने आपको स्पेशली मैंने आपके लिए अलग से लाए हैं। ये आपका कोपलिन जार, ठीक है, इस टाइप का आपका प्लास्टिक का हो सकता है और आपका ग्लासेस का भी हो सकता है। उसके बाद ये आपकी, ये आपकी slide rack, sorry slide rack नहीं, आपका ये जो आपका ये था स्वीट, ये आपका स्लाइड ट्रे, ठीक है, ये आपका स्लाइड ट्रे और ये है आपका स्लाइड रैक, जिसमें आप एक ही टाइम पे इसकी स्टेनिंग कर सकते हो बहुत सारे स्लाइड्स का। इस टाइप से आपकी स्लाइड इसमें रो बाय रो लगी रहती है और उसके बाद हम इसको क्या कर देते हैं, डिप कर देते हैं आपके स्टेन, और स्टेन से आपकी जो सारी स्लाइड्स होती हैं स्टेन हो जाती हैं।
तो ये था आपका डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपके इक्विपमेंट्स जो आपकी Histopathology की lab में आपका यूज़ होते हैं। जो मैंने आपके कुछ आपके डिफरेंट डिफरेंट थे उनको भी मैंने समझाने की कोशिश की आपको कि कौन कौन से होते हैं आपके जो आपके इनमें यूज़ होते हैं, कहाँ कहाँ पे यूज़ होते हैं ये भी मैंने आपको बता दिया है। तो I hope यहाँ तक आपकी समझ में आया होगा कि आपका इनका यूज़ क्या क्या करना है। जो नए नए हैं आपके उनको एक बार आप जाके नेट पे देख लीजिएगा, आपको उनकी फिजियोलॉजी समझ में आ जाएगी, उनका अच्छा से स्ट्रक्चर आपको दिखाई देगा। यहाँ पे स्ट्रक्चर इतने अच्छे नहीं है, वैसे मैंने आपको दिखा दिए हैं एक दो, तो इन इनके बेसिस पे आप समझने की कोशिश कीजिएगा कि आपका कहाँ पे इनका यूज़ होता है और किस टाइप से इनका यूज़ होता है। Okay, thank you.